दस पंद्रह मेहमान आ रहे हैं अचानक से नाश्ते के लिए तो सूझता नहीं है हम क्या बनाएँ, क्या करें। लेकिन ये इंस्टेंट ऐसा नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। Multi kitchen Pune special light weight नाश्ता, चावल की खीर, मटकी की सब्ज़ी, बहुत ही इंस्टेंट तरीके से बस एक से डेढ़ घंटे में ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है, वो भी चपाती के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Multi Kitchen Pune में आप सबका स्वागत है। अगर आपको रेसिपीज़ के वीडियो पसंद आते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। नाश्ते की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ हमने ली है इलायची पाउडर और चीनी दो टेबलस्पून, इसे महीन ऐसा ग्राइंड कर लिया है। फिर लिया है खीर के लिए चावल एक कप या एक कटोरी, इसे पानी में भिगाया था एक घंटे पहले, ताकि हमें एक घंटे पहले ही पता चला मेहमान आने वाले हैं नाश्ते के लिए 10 से 15। फिर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे पानी डालकर मिक्सी के जार में महीन ऐसा ये ग्राइंड हो चुका है, इसे रख देंगे साइड में। फिर पानी लिया है पैन में, तीन ग्लास पानी लिया है, इसमें डाल देंगे दो कटोरी चीनी डाल देंगे हम। दो कटोरी चीनी ये परफेक्ट प्रमाण है, ज़्यादा मीठी खीर बनती नहीं है। फिर डाल देंगे एक कप दूध, एक कप दूध डालने के बाद ये बिल्कुल हल्की फुल्की खीर तैयार हो जाती है। इसमें डाल देंगे जो चावल को हमने महीन ऐसा ग्राइंड किया था पानी के साथ, वो मिला लेंगे। और चावल डालने के बाद इसे कंटिन्यूसली पाँच मिनट के लिए हिलाना है हमने कंटिन्यूसली। और फिर डाल देंगे इसमें एक टेबलस्पून घी। घी डालने के बाद फिर से तीन से चार मिनट के लिए इसे कंटिन्यूसली मिलाना है हमने घी के साथ। और फिर मिलाते हुए ये बस खीर तैयार हो जाती है। दस मिनट में ये खीर बनकर तैयार है। फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है। आप देख सकते हैं किस तरह से बनी है गाढ़ी ऐसी, बिल्कुल हल्की फुल्की खाने में लाइट वेट ऐसी। और फिर इसमें डाल देंगे हम इलायची पाउडर और चीनी का जो मिश्रण हमने ग्राइंड किया है वो लास्ट में डालना है ताकि इलायची पाउडर का स्वाद बना रहे। फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही हमने मिलाया है और फिर इसे ढककर रख देंगे। बाद में हम इसमें ड्राई फ्रूट ऊपर से डाल देंगे। फिर पैन में डाल दिया है तेल, सूखा नारियल दो टेबलस्पून, इसे ब्राउन कलर में फ्राई कर लेंगे। फिर डाल देंगे इसी तेल में दो बड़े वाले प्याज कट करके इसे ब्राउन कलर में भून लेंगे। प्याज को ब्राउन कलर में भूनने के बाद इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक, इसे भी अच्छी तरह भून लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे टमाटर एक बड़े साइज का रेड वाला, इसे भी भून कर हमने इसे ग्राइंड किया है। पानी डाल के अच्छी तरह से ये मसाला पेस्ट तैयार है। फिर उसी तेल में डाल देंगे प्याज महीन कटे हुए दो करी लीव्स, हल्दी डाल देंगे। हल्दी डालने के बाद रेड चिली पाउडर स्वाद अनुसार, कांदा लहसुन मसाला स्वाद अनुसार। यहाँ मैंने एक टीस्पून रेड चिली पाउडर, दो टीस्पून कांदा लहसुन मसाला का यूज़ किया है। फिर डाल देंगे नमक, दो टीस्पून नमक हमने यहाँ यूज़ किया है। और फिर इसे मसालों को अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे इसी प्याज में। और फिर जो मसाला पेस्ट हमने तैयार की है वो भी डाल देंगे। और मसाला पेस्ट तब तक हमने फ्राई करनी है जब तक ये कढ़ाई को छोड़ न दे। इस तरह से अच्छी तरह फ्राई हुई है मसाला पेस्ट मसालों के साथ। फिर डाल देंगे मटकी। यहाँ हमने आधा किलो मटकी का यूज़ किया है। मटकी को अच्छी तरह धो लेना है, साफ कर लेना है और अच्छी तरह फ्राई करेंगे। इस कढ़ाई में मटकी समा नहीं रही, इसलिए हमने बड़ी वाली कढ़ाई में मटकी डाल दी है। इस तरह से फैलाकर इसे अच्छी तरह मटकी को फ्राई करेंगे, ताकि अगर मटकी फ्राई नहीं करेंगे तो मटकी थोड़ी सी कच्ची लगती है। इस तरह अच्छी तरह हमने मटकी को फ्राई किया है। फिर जो मसाला पेस्ट का पानी है ये भी डाल देंगे और थोड़ा सा एक से डेढ़ ग्लास इसमें पानी मिला लेंगे नॉर्मल वाला, और इसे अच्छी तरह उबाल आने देंगे और फिर तैयार हो जाती है हमारी मटकी की सब्जी, बहुत ही बढ़िया। और यहाँ हमने रोटी के लिए आटा बना लिया है। रोटी इस तरह से बेली जाती है, चपाती भी कहते हैं इसे। और फिर ये चपाती तैयार हो रही है अच्छी तरह से, बिल्कुल राउंड ऐसी महीन ऐसी बनकर तैयार हो जाती है। इसे अभी सेक लेंगे। सेकने के बाद तैयार हो जाएगा हमारा नाश्ता। मटकी भी उबल चुकी है, आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी बिल्कुल गाढ़ी आती है, कलर बिल्कुल बढ़िया आता है। आप देख सकते हैं कलर कैसा आया है। मटकी की कंसिस्टेंसी देखिए, ज़्यादा पतली भी नहीं बनी है और ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं, मीडियम कलर देखिए करी का बिल्कुल बढ़िया और तैयार है। यहाँ खीर खीर पर हमने डाल दिए हैं ड्राई फ्रूट्स और पापड़ को फ्राई किया है, तैयार है special multi kitchen Pune special नाश्ते की रेसिपी हल्की फुल्की। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए, वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। खाते रहिए, खुश रहिए।